डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 26 January 2023 थर्सडे यानी कि गुरुवार के दैनिक Rashifal के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लें। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में ओम विष्णवे नमः अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है, तिथि रहेगी पंचमी, नक्षत्र रहेगा उत्तर भाद्रपद, योग रहेगा शिव, करण रहेगा पालव और वार रहेगा गुरुवार, शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज सेवन थर्टीन ए एम पे उदय होकर अस्त होंगे five fifty six P M पर। चंद्रमा मीन में रहेंगे, नक्षत्र उत्तर भाद्रपदा, सूर्य देवता मकर में रहेंगे, नक्षत्र श्रवण। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 5:27 ए एम से 6:20 ए एम, अभिजीत मुहूर्त 12:13 पी एम से 12:56 पी एम और अमृत काल 2:22 पी एम से 3:54 पी एम। अशुभ मुहूर्त राहु काल 1:55 पी एम से 3:15 पी एम और गुलिक काल 9:54 ए एम से 11:14 ए एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार विष्णु चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष राशि अच्छा दिन है, एक क्लैरिटी रहेगी। आ, कुछ चिंताएं जो चल रही थी, जो इनसिक्योरिटीज तंग कर रही थी, उन पर काबू पा पाएंगे। कॉन्फिडेंस वापस आता हुआ दिख रहा है और फिजिकल और मेंटल कंपेटिबिलिटी रहेगी। फिजिकल और मेंटल ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी। तो आज के दिन का उपयोग कीजिएगा। जो सोचेंगे, जो प्लान करेंगे, अधिकतम उनमें से सारी चीज़ें कर पाएंगे। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं और इंट्यूशन भी बहुत अच्छी रहेगी। जहाँ तक करियर की बात है, लॉ से संबंधित कुछ कार्य है, जुडिशियल कोई कार्य है, आपका लाभ होगा। बिजनेस के लिए भी दिन अच्छा ही दिख रहा है, कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, अपने पार्टनर के बारे में थोड़ा और जानिए। समय के साथ बहुत कुछ बदलता है, तो समय के साथ अपने पार्टनर को और जानना चाहिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, ठीक ठाक सा दिन है, कुछ ऐसा मत बोलिएगा जो आप नहीं कर सकते केवल खुश करने के लिए। स्टूडेंट्स, थोड़ा सा हार्डवर्क और चाहिए, थोड़ा सा हार्डवर्क की और ज़रूरत है। बहुत अच्छा कर रहे हैं लेकिन नाइन्टी परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक जाने के लिए थोड़ा सा हार्डवर्क और चाहिए। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है तो दिन अच्छा ही जाएगा। त्रिकोण स्थान बली है तो शुभ दिन जाएगा। आपके लिए उपाय है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है छः, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। टॉरस वृषभ, शुभ दिन है, थोड़ा रिलैक्स रहिएगा। धन के संबंध में अच्छा दिन है, घर में कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है, लेकिन थोड़ा सा आपकी ऊर्जा खंडित रहेगी तो अपने आप को रिलैक्स रखिएगा। ग्लानि की भावना मत रखिएगा कि ये मेरी गलती से हो गया, वो मेरी गलती से हो गया। आज उसकी संभावना बहुत है और उसके कारण अच्छे दिन का भी लाभ नहीं उठा पाएंगे। थोड़ा सा अपने जीवन की छोटी छोटी चीज़ों पर नज़र डालिए। आगे बढ़ने के चक्कर में जो छोटी छोटी चीज़ें हैं उन पर कहीं ना कहीं आपका ध्यान नहीं जा रहा। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। देखिए कहीं किसी आसपास आपके नज़दीकी व्यक्ति को आपकी ज़रूरत तो नहीं है किसी भी तरह से, वो इमोशनल लेवल पर हो। ऐसा लग रहा है कि कोई व्यक्ति है आपके घर में ही, आपके आसपास ही, जिसको शायद आपकी ज़रूरत हो लेकिन आपसे या तो कह नहीं पा रहा। तो थोड़ा आज आपसी संबंधों पर काम करने का भी दिन है। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा दिख रहा है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। अगर आप एंटरटेनमेंट से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस के लिए भी दिन अच्छा ही दिख रहा है। इमोशंस को हावी मत होने दीजिएगा किसी भी निर्णय पर। लव लाइफ थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, एक्सपेक्टेशंस बढ़ सकती हैं, उसके साथ उसके साथ थोड़ी प्रॉब्लम भी आ सकती है। वैवाहिक जीवन अच्छा है, अच्छी बातें होंगी, शुभ दिन है। स्टूडेंट्स बहुत अच्छा दिन है, कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, अपने सेंसेस को खुला रखिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, नसों के रोग सर्वाष्टक, चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो ये बता ही रहा है कि दिन अपनों के लिए, अपनी फैमिली के लिए है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है वन, कलर है गोल्डन, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, बहुत अच्छा दिन है। कुछ भी चैलेंजिंग भी अगर आपके सामने आता है उसको बहुत आराम से सॉल्व कर लेंगे। अपनी उलझनों को सॉल्व करने का ही आज का दिन है। ऐसा लग रहा है कि जो कार्य अटक रहे थे बहुत आराम से आज पूरे कर सकेंगे। जो भी कार्य आज करेंगे भी उसमें भी परफेक्शन रहेगा। दिन अच्छा दिख रहा है, भाग्य का साथ भी मिलेगा और कुछ नया करने का प्रयास भी करेंगे। एक उत्साहपूर्ण दिन आज का दिख रहा है। कुछ निर्णय नहीं ले पा रहे थे उसके संबंध में भी नई नॉलेज आपको प्राप्त होगी और वो निर्णय लेने में सहायता होगी। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा दिन नहीं है, थोड़ा होल्ड कीजिए। आज का दिन कुछ नया जानने का है, किसी भी संबंध में हो। जीवन केवल किताबों पे नहीं चलता, कुछ कुछ अलग भी सीखना चाहिए। तो आज का दिन कोई स्किल सीखने का है, कोई स्किल पर काम कीजिएगा। हर तरह की स्किल जीवन में काम आती है। वो खाना बनाना हो, कुछ और करना हो, कुछ बनाना, कुछ और बनाना हो, तो कुछ ना कुछ आज सीखने का प्रयास कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है। जो लोग जॉब चेंज के बारे में सोच रहे थे, अच्छा कुछ हो सकता है, चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। बिजनेस में थोड़ा थॉट प्रोसेस आपका नेगेटिव रहेगा, उसके कारण नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है। दिन तो अच्छा है। लव लाइफ के हिसाब से थोड़े झगड़े हो सकते हैं, गुस्से पर कंट्रोल कीजिएगा। वैवाहिक जीवन कोई इशू चल रहा था दोनों के बीच में सॉल्व हो सकता है, रिजॉल्व हो सकता है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा, सहायता मिलेगी। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग, सर के रोग, सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है तो दिन अच्छा ही दिख रहा है, दिन आगे बढ़ेगा। उपाय है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है वन, कल है कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कैंसर कर्क, अच्छा दिन है, मन में बहुत बातें चलती हैं लेकिन वो व्यक्त नहीं कर पाते यूजुअली कर्क राशि के जातक, लेकिन आज का वो दिन है कोई ना कोई व्यक्ति मिलेगा, कोई ना कोई मोड ऑफ कम्युनिकेशन आपको मिलेगा जो अपनी मन की बातों को व्यक्त कर पाएंगे। थोड़ा इमोशनल अवश्य रहेंगे लेकिन दिन अच्छा है। और किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा। हो सकता है आज कोई आपसे, आपका दोस्त, कोई जानने वाला पैसा कुछ उधार मांगे, आज कतई मत दीजिएगा, वो पैसा वापस आने में बहुत प्रॉब्लम होगी। यात्रा के अचानक से योग बन सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि मानसिक या इमोशनल लाइफ में कोई बहुत प्रॉब्लम चल रही है और वो आपको समय समय पर बहुत तंग कर रही है, उसके कारण फोकस आपका किसी किसी भी चीज़ पर ढंग से नहीं हो पा रहा। जहाँ तक करियर की बात है, जॉब चेंज के बारे में सोच रहे थे तो अचानक से कोई अच्छा ऑफर आ सकता है, लेकिन जल्दबाजी मत कीजिएगा। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, हेल्थ केयर इंडस्ट्री से जुड़ा कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ पॉजिटिविटी दिख रही है, सकारात्मकता दिख रही है। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा है। बस एक ही चीज़ कहूँगा, अपनी तरफ से कमिटमेंट बढ़ाइए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अति उत्तम दिन है, ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी, आपको हर कार्य करने में आज मदद मिलेगी। सेहत के हिसाब से पेट के रोग, सर्वाष्टक आपका धन स्थान अत्यंत बली है, तो दिन अच्छा है। वाणी में भी एक मधुरता और क्लैरिटी रहेगी। उपाय है कि आपको ओम विष्णवे नमः मंत्र का 27 बार जाप करके विष्णु जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है सात, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। लियो सिंह, शुभ दिन है, बहुत शुभ दिन है आज तो कुछ ना कुछ अच्छा भी प्राप्त होगा, जीवन भी बहुत सकारात्मक लगेगा और चीज़ें आगे ही बढ़ती हुई दिख रही है। किसी से कम्युनिकेशन गैप आ गए थे वो भी ठीक हो सकते हैं और कई जगह से सपोर्ट भी मिलेगा। ऐसा लग रहा है कि बहुत भ्रम की स्थिति चल रही थी पिछले कुछ दिनों से जीवन में, आज उसका भी अंत हो सकता है। कुछ नई शुरुआत करने के लिए भी दिन अच्छा है। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, क्रिएटिव भी बहुत रहेंगे। जहाँ तक करियर की बात है, किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं लाभ होगा। बिजनेस, यहाँ पे थोड़ा सा कार्य ज़्यादा करना पड़ेगा। अपॉर्चुनिटी आज आ भी सकती है लेकिन उसका लाभ नहीं उठाएंगे क्योंकि सही समय पर सही डायरेक्शन या सही निर्णय आप नहीं ले पाएंगे। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अच्छा दिख रहा है सब कुछ, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिख रही। ज़्यादा सच बोलने से बचिएगा। वैवाहिक जीवन, वैवाहिक जीवन ठीक है, पैसों की बात आज ज़्यादा डिस्कस मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा ओवर एग्रेसिव रह सकते हैं आज और इसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। सेहत, नसों की प्रॉब्लम, लोअर बैक में दर्द, सर्वाष्टक आपका प्रथम स्थान ही अत्यंत बली है, तो बता ही रहा है कि दिन अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय है विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करके विष्णु जी को मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है तीन, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। कन्या वर्गो, अच्छा दिन है, बस अपनी बुद्धिमत्ता का ज़्यादा उपयोग कीजिएगा। कोई बड़ा निर्णय आ सकता है या कुछ ऐसी चीज़ हो सकती है जहाँ पे आपको अपनी बुद्धिमत्ता का बहुत उपयोग करना पड़ेगा, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। दिन अच्छा है, ऊर्जा अच्छी रहेगी, गवर्नमेंट से कुछ कार्य अटक रहे थे वो पूरे हो सकते हैं और स्टेडी दिन रहेगा, स्टेबल दिन रहेगा।
अपनी ऊर्जा पर थोड़ा काम कीजिए, अपनी एनर्जी को गलत डायरेक्शन में कभी कभी लगा देते हैं, उसके कारण जितना प्राप्त कर सकते हैं नहीं कर पा रहे आजकल। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। आज थोड़ा मेडिटेट अवश्य कीजिएगा। जो मैंने ऊर्जा वाली बात करी, मेडिटेट करेंगे बहुत चीज़ें सॉल्व होंगी। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा दिख रहा है यहाँ पर, कम्युनिकेशन गैप लेकिन आ सकते हैं। बिजनेस बिजनेस में भी दिन ठीक ही दिख रहा है, यहाँ पर भी वो ऊर्जा की ही, फोकस की ही बात करूँगा। फोकस इतनी जगहों पर या कहिए फोकस है ही नहीं, ये भी करना है वो भी करना है, उसके कारण अपने बिजनेस को स्टेडीली या जहाँ तक पहुँचा सकते हैं वहाँ पे अभी नहीं पहुँचा पा रहे। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, दिन अच्छा दिख रहा है, शुभ दिन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैवाहिक जीवन भी अच्छा दिख रहा है, बैलेंस दिन है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अपनी प्रायोरिटी सेट कीजिए, क्या करना है क्या नहीं करना, किस तरह से आगे बढ़ना है, ये चीज़ें क्लियर नहीं है अभी। सेहत के हिसाब से सर के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां स्थान, तो अपनी फिजिकल हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है वन, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत पैंसठ प्रतिशत। लिब्रा, अच्छा दिन है, बैलेंस दिन है, बस किसी से उलझिएगा मत, कोई जानबूझकर प्रवोक भी करता है उनसे उलझना नहीं है, वरना दिन वेस्ट हो जाएगा। आगे बढ़ने का दिन है, ग्रोथ का दिन है, प्राप्ति का दिन है, लाभ प्राप्ति और इच्छा पूर्ति का दिन है। बहुत अच्छा दिन है आज का। जैसा मैंने कहा, कुछ लोग जानबूझकर आपका दिन खराब करने का प्रयास कर सकते हैं, आपको बस इन लोगों को इग्नोर करना है, इन्वेस्टमेंट नहीं कीजिएगा। कहीं ना कहीं मन में बहुत अच्छे विचार आते हैं, आइडियाज़ आते हैं, लेकिन उन पर विश्वास नहीं कर पाते, इसके कारण अपने ही आइडियाज़ का लाभ आजकल नहीं उठा पा रहे। तो थोड़ा ध्यान लगाइए, थोड़ा मेडिटेट कीजिए, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बढ़ाइए। करियर में डिस्ट्रैक्शंस बहुत रहेंगी, ध्यान नहीं लगेगा, गलतियां हो सकती है। बिजनेस के हिसाब से दिन बहुत अच्छा है, एग्रीकल्चर से जुड़ा कुछ बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम दिख रही है, अटैचमेंट की कमी रहेगी, डिटैचमेंट ज़्यादा रहेगा। वैवाहिक जीवन एक बैलेंस लाने का प्रयास आपको करना पड़ेगा और अपने लेवल पर ये चीज़ें ज़्यादा ट्राई करनी पड़ेंगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, धैर्य रखिएगा। सेहत, सर के रोग तंग करेंगे, सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, तो पता ही रहा है कि दिन आज का अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करके विष्णु जी को मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। स्कॉर्पियो, वृश्चिक, अच्छा दिन है, कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते थे तो उसके लिए भी आज का दिन अच्छा है। आ, बस एक चीज़ कहूँगा कि कहीं पे भी गॉसिप का हिस्सा मत बनिएगा, वो ऑफिस में हो, सोशल लाइफ में हो, क्योंकि वो चीज़ आपके ही खिलाफ यूज़ की जाएगी। थोड़ा असर्टिवनेस, थोड़ी अथॉरिटी अपने जीवन में वापस लाइए। ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ठीक होते हुए दिन में एक मोमेंट आएगा जब पुरानी कोई बात याद आ जाएगी और उसके कारण मन बहुत भ्रमित हो जाएगा। उदास नहीं कहूँगा, लेकिन कुछ ना कुछ होता है, हमें कुछ पुरानी चीज़ याद आ जाती है, फिर मन वहीं पर अटक जाता है। ऐसा ही आपके साथ दिख रहा है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी।
आपको थोड़ी क्लैरिटी लानी पड़ेगी अपने जीवन में। अभी बहुत कुछ करना चाहते हैं, प्रयास भी करते हैं, लेकिन क्योंकि वो प्रयास नियोजित नहीं है, ऑर्गेनाइज नहीं है, इसके कारण लाभ नहीं उठा पाते। जहाँ तक करियर की बात है, दिन बहुत अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा है। शादियों से संबंधित कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, ज़्यादा अपने पार्टनर की लाइफ में आज इन्वॉल्वमेंट मत दिखाइएगा, थोड़ा उनको स्पेस दीजिएगा, वरना प्रॉब्लम होगी। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। स्टूडेंट्स, बहुत शुभ दिन है। जो कार्य अपूर्ण रह रहे थे उनको पूर्ण करने का दिन है। सेहत, वाटर रिटेंशन, सर्वाष्टक आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो बता रहा है दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है छः, कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। नो सजिटेरियस, बहुत अच्छा दिन है, लेकिन इमोशंस पर ध्यान दीजिएगा। दिन तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप बहुत बड़ी पोजीशन पे काम करते हैं या फिर बहुत पॉपुलर हैं तो कोई ना कोई जानबूझकर आज आपको परेशान करने का, आपका नाम खराब करने का प्रयास कर सकता है। तो थोड़ा हमेशा सजग रहिएगा, सेंसेस में रहिएगा। काम पूरे होते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक्शन ओरिएंटेड रहेंगे। कई कार्य आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग से, अपने स्किल से पूरे हो जाएंगे, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। बस एक चीज़ कहूँगा, अगर ज़्यादा ही कार्य कर रहे हैं, एग्जॉस्टेड फील करते हैं, तो थोड़ा रेस्ट भी ले लीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है। अगर एजुकेशन संबंधित कुछ कार्य है या फिर एनालिस्ट का कुछ कार्य है आपका, एनालिसिस जहाँ पे करनी होती है, दिन अच्छा है। बिजनेस में तो बहुत शुभ दिन है, पैसा आता हुआ दिख रहा है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा कम बोलिएगा, जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे भी वही कहूँगा, छोटी छोटी चीज़ों को अगर आज इग्नोर कर पाएंगे तो दिन अच्छा जाएगा, लेकिन अगर वहीं पे रिएक्टिव हो गए प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कॉन्फिडेंस की कमी दिख रही है, काम कीजिएगा इस पर। सेहत के हिसाब से सर के रोग तंग करेंगे, सर्वाष्टक आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करके विष्णु जी को फलों का भोग लगाना है। शुभ अंक है वन, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। कैप्रिकॉर्न मकर, दिन अच्छा है, कुछ सीखने के लिए दिन बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत इम्पल्सिव रहेंगे। आ, कोशिश कीजिएगा अपनी ऊर्जा को बहुत संयमित रखिए और कुछ उसको क्रिएटिव चीज़ में लगाएं, क्योंकि ऐसा दिन है कि या तो कुछ बहुत अच्छा कर बैठेंगे या तो कुछ बहुत अच्छा कर पाएंगे या एकदम उसका अपोजिट कर देंगे। तो अपनी ऊर्जा का ध्यान रखिए, कुछ क्रिएटिव चीज़ करने का प्रयास कीजिए, कुछ नया सीखने का प्रयास कीजिए। ओवर थिंकिंग बहुत होगी, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं करनी। इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी तो उसका भी उपयोग कर सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, शब्दों पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, वाणी पर ध्यान दीजिएगा। बिजनेस के लिए बहुत अच्छा दिन है। लव लाइफ, लव लाइफ में भी दिन अच्छा दिन है। आगे का ही, आगे बढ़ता हुआ ही आपका रिलेशनशिप दिख रहा है। वैवाहिक जीवन वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी प्रॉब्लम दिख रही है, एक दूसरे से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत शुभ दिन है। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक आपका आठवां स्थान अत्यंत बली है, तो यह अनिश्चितता दिखा ही रहा है। आपके लिए उपाय है कि आपको ओम ईश्वराय नमः मंत्र का 27 बार जाप करके विष्णु जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है 6, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत 70%। कुंभ एक्वेरियस, डिटर्मिनेशन थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी अपने जीवन में, अदरवाइज तो आज का दिन अच्छा दिख रहा है। कुछ नया सीखने का दिन है और कुछ बड़ा कार्य जो करने का प्रयास कर रहे थे बहुत समय से और नहीं कर पा रहे थे, वो कार्य भी आज कर पाएंगे। तो दिन अच्छा है, अपनी सेहत पर और अपने ऊपर ध्यान देने का दिन है। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा क्योंकि सही निर्णय नहीं ले पाएंगे। ऐसा लग रहा है कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके घर में अच्छा माहौल आज क्रिएट करेगा। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है, अगर एजुकेशन संबंधित कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस में भी दिन बहुत अच्छा है, अगर ह्यूमन रिसोर्स से जुड़ा या कोई स्किल बेस्ड कार्य करते हैं, बिजनेस आपका स्किल बेस्ड है कोई, लाभ होगा। लव लाइफ, लव लाइफ में भी दिन अच्छा है, नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है और दोनों ही मिलकर फ्यूचर प्लानिंग करेंगे और उसके हिसाब से भी आज कुछ पॉजिटिव आप दोनों के बीच में आउटकम आ सकता है। आप दोनों सोचेंगे कि हाँ किस तरह से अपने रिलेशनशिप को नेक्स्ट स्टेज पर लेके जाना है। तो दिन अच्छा है। वैवाहिक जीवन बहुत शुभ दिन है। बहुत अगर नोक-झोंक चल रही थी, अगर एक दूसरे को बिल्कुल नहीं समझ पा रहे थे, तो सारी चीज़ें बहुत आराम से सुलझ सकती हैं। सरल दिन है, अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स, कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, वहाँ पे गलती कर बैठेंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, वाटर रिटेंशन, सर्वाष्टक आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो बैलेंस दिन जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है 1, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत 75%। पाइसिस मीन, बहुत अच्छा दिन है। आज कुछ नया सीखने का दिन है। बस ये कहूँगा कि ज़्यादा ओवर द टॉप जाकर कुछ किसी को मत बोलिएगा या ईगो कम रखिएगा। आज वाणी में कड़वाहट रह सकती है, तो आज बात तो कम ही कीजिएगा, अंतर्मुखी रहिएगा और कुछ नया सीखने का प्रयास कीजिएगा। आपने कहीं ना कहीं अपने आप को बाउंड्रीज में बांध लिया है, बल्कि कर बहुत कुछ सकते हैं, लेकिन अपने आप को उन बाउंड्रीज से निकाल नहीं पा रहे। वैसे दिन आज का शुभ है, रुकी हुई चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं, लेकिन सेहत का ध्यान दें, इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। प्रॉस्पेरिटी भरा दिन दिख रहा है, यानी कि एक नई डायरेक्शन आपके जीवन को या कुछ नए आइडियाज़ आ सकते हैं, लेकिन जैसा मैंने कहा अपने आप को बंधन में बांध के रखा हुआ है, उससे निकलने का प्रयास कीजिए। करियर के लिए तो बहुत अच्छा दिन है, रुकावटें दूर होंगी, नई जॉब ढूंढ रहे थे, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। बिजनेस में भी दिन बहुत अच्छा है, अगर गोल्ड से जुड़ा कुछ कार्य है, मेटल से जुड़ा कुछ कार्य है, कुछ भी लग्जूरियस चीज़ों में डील करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ में भी दिन आज का अच्छा ही दिख रहा है। एक चीज़ का ध्यान देना है आपको कि मिसकम्युनिकेशन ना हो, कुछ भी ऐसा मत बोलिएगा जो गलत मतलब जिसका निकल सकता है। वैवाहिक जीवन अच्छा है, एक दूसरे को समझ पाएंगे। स्टूडेंट्स, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा मन आपका बहुत भ्रमित रह सकता है, कंट्रोल कीजिएगा। सेहत, पेट के रोग सर्वाष्टक आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो सेहत का तो ध्यान आपको देना ही पड़ेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है और फिर विष्णु जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है तीन, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। तो ये था 26 जनवरी का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।